दोस्तों आज की कहानी हैं बहुत सबजी में इतना तेल क्यों डाला हैं दोस्तों कहानी सुरू करने से पहले अगर हमारे सेनल को सबस्क्राइब नहीं किया हूँ तो कर लीजिए ताकि आपके पास पहुं से हर रुज नया वीडियो रुमिलाजी आज खुसी से फुली नहीं समा रही थी खुस होती भी क्यों नहीं एकलोती बेटे वीनिय के अभ्याक और नहीं नवेली धूलन जो गर में आ रही थी बेटे का केलम नामी वीनिय नहीं था बल्कि उसमें वो सारे गुण मोजू थे जो आज कल की पेड़ी के आस्ता दोनों मा बेटे में गुजब का समझी था तभी तो वीनिय ने दिक्सा से पेली संपष्ट कर दिया था कि यंदी मा की अनुमती होगी तभी वो उसकी साथ विवा की राप और आगी बढ़ीगा उर्मिलाजी ने भी नाती रिष्तिदारों की परवान नकर दिक्सा वीनिय के अंतर जास्य वीवा को अनुमती दे दी थी पती को खाने के बादिक्लोता बेटा वीनिय उर्मिलाजी के जीने का एक मात्र आधार था आज उनकी इस सोटे से प्रिवार में एक नए सदसिय का परवेश हो रहा था वीवा समारों के लिए सभी रिष्टेदारों को नियोता बेजा गया था मेहमानों की गलत मांगमी थी जहां एक और पकवानों की खुस्बू थी तो दूसरी और फुलों की खुस्बू रोसने की लड़िया जिल मिला रही थी बना बनी के गीतों से पुरा गर गुजरा था और साद्रिक में उर्मिलाजी की आंके बार बार सलसरा जाती थी सभी विवस्ता आए देखने के लिए खुद कभी इधर तो कभी उधर सक्सकर गिनी सी दोड रही थी लता और बीना मौसी को देखते वीनियों बोला मौसी आप लोग मा को जरा एक जगर बेटकर आराम करने को बोली तो उन्हें तो खुसी में ठकान का भी पता नहीं सला ठीके बने जी अब तो उनका क्याल रखने वाली आई रही और तुमारी भी लता मौसी ने सीड़ाया तो भी नी लजाता हुआ बोला या मौसी आपी सबी खिलकला कर अस पड़े लता और बिना दोनों बेनों ने उर्मिला दीदी को महिलों के बिस लाकर बीटा दिया दीदी आप बैठो आम सब हैं आप हाँ बाबी आओ आओ आपके हाथों में भी मेंदी लगा दो साथ नी बुगा बोली ठीके बाबा बैठ जाती लो थोड़ी सी सुंगन की मेंदी लगा दो खो और उर्मिला जी ने अठेली फैला दी परकी लड़कियां और मेलिया मेंदी लगाने और नास गाने में वेवस्ती सांती उर्मिला जी की सोटी नलंधी वह उर्मिला जी की हाथों में मेंदी लगाने लगी मेंदी लगाती लगाती सांती बोली बाबी सलो आपकी ये जिम्मेदारी भी पूरी हुई लड़की दूसरी जाती की हैं तो लेकिन बच्चों की खुशी में हमारी खुशी पर मेरी एक सल गाट बाल लेना बहु के आती लड़का प्राया हो जानता हैं तुमने कितनी मुसीबतों से विन्य को पाला इसलिए नहीं बहु की जरा लगाम कसर कर रखना नहीं तो तुमरा इकल लोता बेटा तुमचे दूर सलाजाई का अरे सांती ऐसा कुछ नहीं होता दिख सा बहुत अ लड़की हैं उर्मिला भावी सुरात में तो सभी लड़कियों आची होती हैं और नहीं सांती मुझे विन्य की पसंद पर पूरा परोसा हैं उर्मिला जी ने को तो दिया लेकिन सांती का तिरसाई निसाने पर बेटा था उर्मिला जी के दिल में कहीं कुछ घटक सा गया ब जी से लिपट कर जोर जोर से रोते वे बुली अपना ख्याल रखना भावी कुसी दिनों में दिख्षा ने गर और उसकी वेवस्ता को सेंधसाते अपना लिया साथी के दस दिन भीते थी वीनियस सो कर उटा और कमरे से बाहर आया तो और मिला जी ने रोज की त्रहु से कहते हो कहते वे दिख्षा ने उनकी हाथ से सही लेली नास्ते की जिमेद्यारी भी दिख्षा ने संभाली खाने की टेबल में उनकी बनाई पुय और हलवे को वीनिय सवाल लेले कर खार रहा था मा को थोड़ा थोड़ा खाता देख बोला अरे मा आप खाना रही देखो ना कितना स्वादिष्ट बनाए खाते खाते वीनिय अपनी रो में बोल गया और उनमिलाजी के देमाग में सांती के कई सब्द गुमने लगे दिख्षा और वीनिय गुमने के लिए कूलू मना ले गए पहुंश कर वीनिय ने फौन किया मा सर अर्मिलाजी को अपना बेटा दूर जाता हुआ लगने लगा वीनिय और दिख्षा लोट कर आई तो उर्मिलाजी का वेवार कापी बदला हुआ था खासतोर पर दिख्षा को तो वह हर बार पर टोगने लगी हुशा इतनी मीती क्यों है वीनिय को मीटा पसंड नहीं सबजी में इतना तेल मीटस तो नहीं है मा वीनिय को ता तो बोल उर्टी साधी के बाल तेरी आदते भी बदल गए वीनिय की भी समझ में कुछ नहीं आ रहा था दिख्षा ने उन्हें खुष रखने और पासाने की बहुत कोशिस की थी लेकिन होने तो जैसे अपने सारा तरफ दिवार सी बना ली थी जिसे देखसा का परवेशनी से था करीब दो मैने बाद एक रिष्टेदार की साधी में तीनों लोग सामिल होने उजन गए सांती बाबी परिवार समीच पधारी थे उरमिलियजी को गुमान था की सांती ने अपनी की लगाम तो अची तरह कस कर रखी होगी लेकिन यह तो नजाराई कुछ ओर था दोनों साध बाब कम माबेटी ज्यादा नज diff आ रही थी सांती अपनी बहु की सोटी सोटी बातों का ध्यान रख रही थी वहीं उनकी बहु भी सास की सूर में सूर मिला रही थी तो क्या वो सला सिर्फ दूसरों के लिए थी उर्मिल्याजी को अपनी नासमजी पर बड़ी कोपत होने लगी सांती की सला मान कर तो अपने घर की सांती भंक करने वाली सली थी साधी से लोट कर आये तो जैसे पुरानी उम्रिलाजी भी वाबस लोट आई थी नास्ते की टेबल पर दिखसा की बनाई सीले खाते विये बोली बेटा दिखसा तुने तो बहुत सवादिर सिले बनाएं मुझे तो ऐसे कभी बनते नहीं फिर विन्या की और देखते भी बोले क्यों रे सुबसाब खा रहें जरा सी तारी भी नहीं कर सकता विन्या मा को देख मुश्क्रा दिया दिखसा की आखों में भी आशू के आशू सि झाल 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 झाल